हेलो शुर्ण सेलकाम बैक तो माई उट्रोफ चैनल प्रोफेसर शुभम त्यारी बात करेंगे आज आज आपका हैस्टेग नंबर फाइब यह स्वाइब को मरें बच्छे सेमेस्टर फूर के मोस्ट इंपॉर्टन कोशन साथ आप लोग को प्रोवाइड हो जाएगा इसके व कुरूसर नंबर पूर्ण की जमाल पार्ट करोंगा स्यब्सक्राइब को पता है सर्यी हमारे ओब्जेक्टिफ fare ऑन कि क्या वटेश्व उत्यक्क्टिस होते हैं और और आपको मिलेगा सीडी या तो आप एपी कबर करो या फिर आप सीडी कबर कर लो क्लियर है और यह आपको रहेगा सर्फ 15 मार्क्स का इसकी बाद हम लोगे कर लिया कि यूनिट वर्ण में सर कौन-कौन से हमारे इंपोर्टन टॉपिक्स हैं और इन टॉपिक्स यह वने के बाद अगर हो जाएगा उसके बाद कुछ और एक से दूपिक्स मेंने इंपोर्टन किया था बट गाने पहले इंपोर्टन नहीं करना है जैसे कौन-कौन से एक तो हमारा सर्मीनिंग मतलब स्रीं मेनिंग पार्ट करता है तो इसमें से इंपोर्टर में टिंप्स में से एक दिया था मतम यह को इन इसको करा आपको वो इंपोर्टन टीक उपर तोपिक से यह आई आपके इसके बाद उसके बाद रिमेनिंग टॉपिक हमारे करने हैं पैले चीट ओर इंट करना है क्लियर है बिल्गुल पर यही आपको क्या करने प्रेशन कर लेने हैं ओलिडी यूट वर में मेंशन किया था बट फिर भी किसी ही आपको चलना है और इसी तरीके से हमको लेक्ट्स भी मिलने वाले आगे का जो हैस्टेगा इसक्स मेनिंग पार्ट से मिस्टार्ट करेंगे और लिदी मेंशन करते को चलूँगा क्या टॉपिक्स हमारे चल रहे हैं कि एक चलिए नेक्श यूनिट टू में तीम टॉपिक्स मैंने पिक किया था आप लोगों यहां पर प्रसेम कुशन आएगा एबी और आपका सीवी यह तो आप लोग लोग एबी कवर करोगे या तो आप लोग यह फिर आप सीडी कवर करोगे प्लेर है क्या आए हो बच्छो लोगो समझ में आए प्रप्र पैंटर्न के वाइंग और यहां पर लगेगा आपका और कितने मार्ट से सर्फ इसमें भी मैंने कुश्चन ने इसमें भी सिदा टॉपिक देख यह टॉपिक्स के लेक्श्ट आपको मिलेंगे और यह यह टॉपिक्स आपको प्रैक्टिस कर सब्सक्राइब लिएना है कुछ सा ऑडिट प्लानिग पहला है और इत्प्रोग्म है और इत्वर्किंग पेपर है और डिटी स्क्रिंप एड़ कर दे रहां कि जिन बच्शों को अभी भी मत पुरानी वीडों नहीं डेकर यूनिट की दो विडियो सब कर दिया हूं नहीं देखे तो यहां पर अगर स्क्रीन पर बैड़ कर रहा हो भी नहीं दिख रहा है तो आट इस यह की आईडिया आप देख लोग तीन टॉपिक है सर तीर तीन टॉपिक्स के लेक्स आपको मिल जाएंगे मतलब तीन टॉपिक कम्प्लीट कवर करके जाना है हम को सर नेक्स यून तो मैंने टॉपिक वेस्पे दिया बड़ यूनिट नमर फॉर में ऐसा टॉपिक वेस्पे यहां पर सिद्वा कुश्चन ही पूछा लाता है अब ऐसा टॉपिक में नहीं है अब जैसे आप लोग ने को बता होगा है इंटरनल लोग में सर छे से साथ कुशन आई तिंग थ तो यहाँ पर दो आप लोगा कोनों से इंपोर्टेंट अपिक से मस्धी फोन की बात करो ख़ंग मरत गीतर लिकंग आप इंपोर्टेंट देख रहेला आता है सेल्स का टॉपिक देन निके सेगें हमारा सर पॉर्शेस भी आप इंपॉर्टेंट लिए पूछ जाता है और टेक्निक्स एन वाउचिंग यूरी टमबर फूर कुशन नुम्बर अल्रीडी मेंशन बता दिया हूं यह आप करेगा कुशन नुम्बर थार्ड यह आप क आप सब्सक्राइब करें से उसके बाद और बहुत सारे हमारे एक्सफेंस से इंकम है तो उसमें से वह मनें से हमने कर दिया सब्सक्राइब और रिमेनिंग और कुछ को इंपोर्टन कोशन की जब बात करूंगा आपका एक तो रेंटल इंकम भी आइड करो इसमें रेंटल इंकम क्योंकि यहीं सब्सक्राइब पूरे पूछा जाएंगे और कुछिंस आप एड़ करो आपका इंटरेस्ट एक्सफेंस सेर्व मुष्ट इंपॉर्टन लग रहे जो इंटरेस्टरीं से अered करो आपको है इनडास एक्सफेंस अगया इंब्सा सकता है हमारे इंट्रेस्ट मेंakah करो अप इंट्रेस्ट इंकम भी आइड़ करो और कुस्टिन्स देख लेते हैं क्या कुछ इंपोर्टन बन सकता है हमारा से सेल्स रेंटल इंकम इंट्रेस्ट यह चली यह इतने और कोई इंपोर्टन आपका इस टॉपिक से दिखने ही रहे और यह इतने टॉपिक्स कि ते टॉपिक्स नहीं छे कोश्टन मैंने कि इडिके इस तरीके से बहुत सारे और भी एक्सपेंसे से जिसे मैं बात करूं कुरूर कमिशन आइड प्रेवलिंग पुस्ट जन टेलीग्राम है टेलीफॉन एक्सपेंसे से इंस्षरेंस प्रेमिया मे कितने हैं बढ़ मैंने आपके questions pension किया अब जान से देखने हैं और सुनना भी एक किस तरीके से आपको लेक्स मिलें और क्या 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 प्रिप्रेशन करनी कैसे करनी पहले लेंगे मतलब इसी तरीके से यूनिट बन पहले चलेगा फिर फोर्थ होगा इतना सुने के बाद अगर हमारे पास टाइमिंग बच जाएगा तो हम लोग फोड़ा सा फोकस करेंगे सर के और इंपॉर्टेन मतलब जो कुछ रिमेनिंग कोश्चन्स इनकेस किसी प्रिमियस यह में बने कोश्चन्स वहां से भी कोश्चन्स हम लोग करें मतलब क्या करना है complete इतने topics होने के ब बात करते हो थर्डी की बात करते हो तो हर एक यूटि में आपको इस तरीके से पूस्चन्स आपको है कि टॉपिक में आयो पूस्चन्स आपको दिख रहे सिक्स सेवन एट टेन गुश्चन्स तग भी है तो मतलब यहां यहां यूट वन टू ठी से ज्यादा एड़ा करने हैं और सिद्स से 50 मास्चन्स प्लिअगा प्लस 5 मांक्स का शौR मुट समय थिए थोड़ी से जहां पर कम मिहनत करने अच्छा मिल जाएगा मतलब मेयनत यहां पर आपतन है और यूटियू को मिले गा अधर टॉपिक हमारे है वहां पर आपको नंबर यॉध ज्यादा प्रैक्टिस करने पड़ेंगे और ज्यादा कोशेश करने पर हर एक यूनिट कितना फिप्टीन ये तो लॉंग होगे शॉर्ट नूर्स आप बैड़ करोगे तो तुन्टी यहां से अंदर तुन्टी यहां से मिनिमम क्लियर है एक बच्चे को कंस्षेट समझ माया गया इसके बाद कवमर्स का अलमॉस्ट है कम्प्रीट होने गया है अब कॉमर्स के साथ में अप लोग साथ में एकनोमिक्स औड और अड़ू जाएगा इकनोमिक्स और हो जाएसी चैनल पर और कंट्वीडियो मिलने वाली है आप लोग को इन केस में बारबर मेंशन करता हूं मुझे भी पता है कि अभी आपके पास टाइम है नेक्स्ट मार्श इंड या फिर अप्रेल में आप लोग का इजाम है तो उससे पहले त्राइड करेंगे कम्लीट कर ले हैं क्लिए और हो जाएगा जहां तक तो आप देख रहे हो लेक्ट्स आपके मिल रहे हैं रीमेनिंग बच रहे हैं आपके दो सब्जेक्ट एक टो इडवर्टाइजिंग बच रहे हैं तो उसके लेक्ट्स पॉसिबल तो नहीं है वहां से आपको खुछ से प्रैक्टिस करना पड़ेगा बिजनेस लॉग का 50-50 च चाहसेंट आपको इसमन हें टो असे यूनित तो दो कशे कार णजर लेक्स हमारे मिले ले Liqui हैं अब जसम को मिलेंगे तो मैंने बताए कि दो यूनित कर दो यूनित से ज्यादा तो नहीं पॉसिबल हो पाएगा चिए इसल हैं यूनित मेरा परफेक्ट है एक पार्टर्शिप एक 1932 सेकेंड हमारा कंजूमर एक 2000 1986 था उसमें जो आमेंड हुआ है वो सी यर की बात करेंगे तो मतलब दो यूनिट आपको बिजनेस लॉक के मिल जाएंगे बाकी रेमेनिंग जो सब्जेक हैं जिसे आपके कॉमर्स कंप्लीट मिलेगा या फेक की बात करेंगे कंप्लीट मिलेगा सेकेट चैनल पर इकनोमिक्स कंप्लीट इंपॉर्टन कोश्चिंश मिल जाएगा पूरा और जिनेस लॉक के दो यूनिट आपको मिलेगे दो मैंने बोल दिया दो मिलेगे और एक्जाम से पहले इन के जान से देख रो सुन लो समझ लो भाई कि आप लोगा एक से दो दिन का गैप अगर होत बच्चों की कॉस्ट अकॉंटिंग की बैच चल रही या फिर की मैट्स का सरी चल रहे तो वहां पिर आप लोगों का पंदला तारिक तक लेक्चेस बीच बीच में आये हैं पॉसिबल हुआ लेकिन 15 के बार 15 के बार आज 15 के बार मैंने बोला ता 16 या फिर 17 से हमारी पीपर बैड़न इंप्रोंटन कोश्चन्स फॉलो किया है उसके बाद कहीं कंसेप उनको समझेगा लेक्चेस आपको कैसे मिलने वाले हैं जो लेक्चेस घौय मिलने वाले हैं तो मैंने आपको बताया था कि एक तारिक से मैंने क्या हो लगता है कि जो आपका गैप हुआ एक से पंद्रा के बीच में काफी दिन का गैप भी हुआ या फिर एकी सब्जेक्ट का दूपोशन मिल जाती है बड़ा एडवांटेज आपको रहा है आप उसको फॉलो करते रहो अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करते रहो एक्जाम से बहुत अच्छे तरीके से हम सब्सक्राइब करेंगे से कंप्लीट कर लेंगे तुछे लिए किस किसी टॉपीक को लेगे किसी सब्जेक्ट को लेगे कॉमेंट में आड़ कर दो या फिर वीडियो थोड़ी सीवी अलफुल लग रहे तो वीडियो को लाइक करना है अच्छे अच्छे कॉमेंट एड़ करना है और जितना ज्यादा पॉसिबल हो सके चैनल का लिंक शेर करते झाल